हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Shubhendu sarkar और आप सभी का स्वागत है rhythm lesson पर। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़रूरी है ये शेयर करना, क्योंकि देखिए बहुत सारे बोल हैं आपके सामने, बहुत सारे मेरे खुद के वीडियोस हैं। आप सोचते हैं कि ये बजा दूंगा तो ये हो जाएगा, ये कर दूंगा तो वैसा हो जाएगा। और इस video को मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि वो सारी चीज़ें एक तरफ है और ये वाला video एक तरफ है। आपने कई सारे वीडियोस देखे होंगे, ये है, ये तिहाई है, वो तिहाई है, इस तरीके से बजाओ, ये रखो, ऐसा करो, ऐसा करो, स्पीड बजाओ, क्रिकेट फास्ट करो, लेकिन जो बेस है वो कुछ और ही है। वो मैं आपको आज शेयर करने वाला हूँ आपसे। तो थोड़ा सा ध्यान से और बिना स्किप किए हुए पूरी video को देखेंगे तो ही बेहतर है। अभी देखिए, शुरुआत करते हुए मैं ये बताना चाहूँगा कि दिक्कत कहाँ आती है। हम हमारा जो रियाज का तरीका है, जो हमारा जो पैटर्न है रियाज का, वो बहुत ही ज़्यादा गलत हो जाता है, जिस वजह से सबको ये प्रॉब्लम आती है। लगभग लगभग 90% यही प्रॉब्लम आती है कि एक तो हम कहीं जाकर प्रॉपरली नहीं सीखते हैं, पहला तरीका। और दूसरा तरीका ये है कि हम जो मन में आए वैसे बजाने लग जाते हैं। इन दोनों तरीके से आपका रख-रखाव, चलन, आपकी प्रक्रिया tabla बजाने की इतनी गड़बड़ हो जाती है कि आपको फिर बाद में यही समझ में नहीं आता है कि मैं गड़बड़ कर क्या रहा हूँ, क्योंकि वो आदत में आपके आ जाता है। तो वही सारी चीज़ें मैं आज आपको शेयर करने वाला हूँ कि किस तरीके से उस गलत आदत से छुटकारा पाए। अगर आपको गलत आदत हुआ है और अगर नहीं हुआ है तो उसकी तरफ ना जाए, पहले से ही आपको सतर्क हो जाना है। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, मैं शुरू करता हूँ पहले टॉपिक से। पहला टॉपिक ये है कि जो आप जिस तरीके से बजाते हैं उस तरीके को ध्यान में रखिए। हाथ रखने का जो सबसे मेन तरीका है तबले के साथ एक एडजस्टमेंट करने का, और इसको एक इसको ये नहीं समझना ये tabla है, इसको अपने बॉडी का पार्ट समझ के इससे इसके साथ परफॉर्मेंस करना है। तो वो तरीका बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, किसी का tabla बजाते वक्त हाथ आपका इतना दूर से आप ऐसे ऐसे बजा रहे हैं, तो ये जो तरीके गलत है मैं उनके बारे में बातचीत कर रहा हूँ। अभी तबले के साथ कॉम्प्रोमाइज़ और तबले के साथ थोड़ा सा फ्रैंकली होने के लिए मैं आपको कह रहा हूँ, थोड़ा सा इको फ्रैंक हो जाइए तबले के साथ। ऐसे नहीं बजाना है, तबले को फील करके बजाना है। tabla बजाने से पहले तबले को फील करना है कि ये एक चमड़े का वाद्य यंत्र है और इसमें से हमें उस उस तरीके के साउंड निकालने हैं जो हमें ज़रूरत है। अब आप समझ जाइए कि आपको कितना सेंसिटिव होना पड़ेगा इसके साथ। अभी आप इतने दूर से बजा रहे हैं, आपके हाथ में प्रेशर नहीं आएगा, ठीक है। गलती नंबर वन। अभी क्या है कि आप तबले को पास में तो कर ले रहे हैं, लेकिन आपका हाथ ऐसा है, तो ऐसे में भी प्रेशर नहीं आएगा। ये नहीं, देखिए सारे गलत तरीके मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ, जो आप इनमें से अगर करते होंगे तो वो आप इसे सावधान हो जाए और उसको छोड़ने की कोशिश करें, ये नहीं, ठीक है। और क्या होता है कि तिरकिट, ये नहीं, ये हाथ को ऐसे रख के कोई कुछ नहीं बजता है। देखिए अगर आपको सही तरीका मालूम नहीं है तो आप गलत ज़रूर बजाएंगे, और इनमें से आप सेलेक्ट कीजिए एक एक करके कि आप कौन सा गलत करते हैं। फैला के बजाते हैं बहुत ज़्यादा, यहाँ से जा रहा है, यहाँ से जा रहा है, ये इधर उतना उठ रहा है, ये इधर एकदम बिल्कुल tabla अजीब सा लग रहा है कि आप tabla बजा रहे हैं या फिर तबले को नोच रहे हैं। ठीक है, नाखून छोटे-छोटे कर लीजिए, नाखून की ज़रूरत नहीं है tabla बजाने में। इस ये इस हाथ का भी नाखून छोटा ही होना चाहिए। और ये बजा रहे हैं आप बिल्कुल खुला खुला एकदम, तबले को फतोड़ रहे हैं, फतोड़ना मतलब तबले को पीट रहे हैं बुरे तरीके से, वो भी नहीं। अब देखिए स्पीड बजाने की बहुत होड़ होती है आप लोगों में। आप सोचते हैं कि मैं ये समझ गया, मैं अरे वाह मैं तो निकाल लूँगा, अभी बजा लूँगा, और इतने जल्दी फास्ट फास्ट बजा-, बजाने के चक्कर में उसका प्रेशर खो देते हैं, उसका स्वीम खो देते हैं, उसका डायनेमिक रेंज खो जाता है, उस बोल का जो तरीका है एक्चुअल में उसका जो एक, जो एक फील है वो खो देते हैं। तो देखिए स्पीड बजाने के चक्कर में क्या-क्या नहीं खो देते आप। बोल को खाली बस बजाने से मतलब है, बिना डायनेमिक लेस बोल आप बजाते हैं, खाली बस आपको बजाना है उस गति में, उस टेम्पो में बजाना है तो बजा डालते हैं। ऐसा नहीं करना है। किसी भी बोल को बजाने से पहले उसका तरीका जानना मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जैसे आप तबले में बैठे हैं तो तबले को इस तरीके से बैठना है कि आपका हाथ ऐसे नहीं होना चाहिए, ये इस तरीके से tabla नहीं बजाना है। मैं ये सब चीज़ों को इसलिए बता पा रहा हूँ कि कोई ऑनलाइन क्लास जब होती है मेरी तो कई सारे ऐसे लोग हैं, कई सारे, कई पचासों ऐसे लोग हैं जो उल्टा उल्टा हाथ रखते हैं, ऐसे करके बजाते हैं, ऐसे करके बजाते हैं, ऐसे करके बजाते हैं, ऐसे करके बजाते हैं। तो ये कोई तरीका नहीं होता है tabla बजाने का। आप इसको समझिए, सिंपल इस तरीके से बैठना है तबले में। ये देखिए अब आपको कहते हैं कि हाथ इस ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? हाथ वैसा होना चाहिए जैसा डग्गे का शेप है। जैसे डग्गा जिस एंगल में है, अगर डग्गा इस एंगल में है तो आपका हाथ इस एंगल में जाएगा, डग्गा अगर इस एंगल में है तो ऑब्वियसली आपका हाथ इस एंगल में जाएगा। अब इसमें तो आप ऐसे नहीं करेंगे, तो ये समझिए आप चीज़ों को। अगर डग्गा इस एंगल में है तो आपका हाथ इस एंगल में होना चाहिए। अगर आपकी हाइट बहुत ज़्यादा लंबी है तो आप डग्गे को थोड़ा सा और तिरछा कर सकते हैं, ये ठीक है। अगर आपका नॉर्मल एवरेज में है हाइट तो आप इस तरीके से बजा सकते हैं। देखिए ये दाहिना किस तरीके से बजाना है, ज़्यादा ऐसे नहीं करना है, ज़्यादा ऐसे भी नहीं करना है। दाहिने को रखने का तरीका ये होता है, देखिए थोड़ा सा समझिए। और इसको डग्गे में थोड़ा सा प्रेशर लाने के लिए आप क्या करें कि तबले को थोड़ा सा साइड में खिसका के रखें अपने बाएं साइड में। जो लोग बाएं से बजाते हैं डग्गा वो बाएं साइड में, जो लोग दाएं से बजाते हैं वो दाएं साइड में थोड़ा सा हल्का सा खिसका के रखें, और ताकि आपका जो प्रेशर है वो अधिकतर इसमें बाएं में बना रहे। अब देखिए अब बारी आती है हाथ की, ऐसे या रखे या ऐसे रखे दाहिने में। अब दाहिने में क्या करना है कि आपको हाथ ऐसे नहीं रखना है, ये चीज़ ज़्यादा टच नहीं होना चाहिए गजरे के साथ, गजरा इसे कहते हैं, तो ये चीज़ ज़्यादा गजरे के साथ टच नहीं होना चाहिए, इससे आपका स्पीड और प्रेशर दोनों कम हो जाएगा। तो इसको इस तरीके से रखने की कोशिश करें, ये फ्लो ये आना चाहिए और ये बना आना चाहिए। और एक होता है तरीका स्विम का। देखिए, अगर ये है तो स्विम नहीं है, अगर ये चल रहा है तो ये स्विम है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है स्विम क्या होता है? लहर। तो वो लहर जो आनी चाहिए वो आपके हाथ के कलाई से बनता है। अगर आपका हाथ का कलाई फ्री नहीं है तो आप बिना लहर के बजाएंगे और ऐसे बजाएंगे, ये बिना स्विम के। अगर आपके हाथ स्विम में, अगर आपके हाथ में स्विम है तो आप इसी बोल को इस तरीके से बजाएंगे, है ना। अब आप सोच लीजिए कि आपका ये ज़्यादा फास्ट बजेगा या फिर स्विम के साथ जो बज रहा है वो ज़्यादा फास्ट बजेगा। तो फास्ट और प्रेशरली तब बजता है जब आपके हाथ में स्विम होता है। अब इसको समझिए। अब देखिए, कई बार होते हैं कि हम बोल को ही गलत सलत बजा लेते हैं। अब गे ऐसा बजता है तो आप गे शुरू से ही आपने ये आदत डाल ली है गे बजाने की। अब ये कोई सा भी गे नहीं हुआ, ये खाली बस एक म्यूट अनम्यूट जैसा कुछ आप बजा रहे हैं इस तरीके से। ये अनम्यूट भी है और म्यूट भी है, दोनों है, ठीक है। ये इस तरीके से आप बजा रहे हैं तो ये कुछ नहीं होता है। आपको प्रॉपर बोल को समझ के उसकी निकासी कैसे होती है ये समझना पड़ेगा। ये बोल की निकासी कहते कैसे होती है ये सारी चीज़ अलग चैप्टर में है, ये मैं आपको अलग से समझाऊंगा। पहले मैं तबले में बैठना सिखा रहा हूँ, किस तरीके से तबले को फील करते हैं, किस तरीके से तबले को अपना ही एक पार्ट समझे। अब आपने इसको बजाया, अब आपको क्या बजाना है, स्पीड में नहीं बजाना है, किसी भी बोल को स्लो में शुरू करना है, एकदम स्लो में। अगर स्पीड बजाने की कोशिश करेंगे आपके दिमाग में भी घुसने से रहा, आपके हाथ में भी आने से रहा, बस आप उसको लग रहा है कि आपको यहाँ आप बजा रहे हैं, लेकिन वो एक्चुअल में वैसा है नहीं जैसा आपको लग रहा है। तो स्लो में बजाइए फील के साथ एकदम। और जब आप बजाते हैं तो इधर उधर ध्यान नहीं रहना चाहिए आपका, आपका ध्यान सीधे आपके हाथों में रहना चाहिए कि मेरा हाथ किस तरीके से मूवमेंट कर रहा है, क्या कोई गलत गलत चीज़ें तो नहीं हो रही है, मैं ऐसे तो नहीं बैठा हूँ, क्रिकेट में ऐसे तो नहीं बजा रहा हूँ। ये कोई लोग ऐसे क्रिकेट बजाते हैं, ऐसे हाथ को मोड़ लेते हैं, ये सांप जैसा ना बनाए तो ही बेहतर है, इस तरीके से स्ट्रेट रख के। और एकदम एकदम ऐसे नहीं करना है कि हाथ ही टेढ़ा हो जा रहा है आपका, बिल्कुल इस तरीके से। उस सारे पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ जो आप गलतियां करते हैं जिस, जिस वजह से स्पीड और प्रेशर नहीं आता है। तो देखिए मेन मेरा उद्देश्य यही है कि तबला बजाए तो तबले की ही तरह बजाए, ठीक है। अगर ऐसे नहीं बजाना होता तो, तो हम तबले को इस तरीके से रख लेते हैं और ऐसे ऐसे बजाना शुरू कर देते हैं। क्यों नहीं बजाते? क्योंकि इसका एक पैटर्न है, इसका हमने एक तरीका बनाया है बजाने का प्रॉपर, तो हम इसीलिए ऐसे बजाते हैं। तो इसको समझिए आप, जल्दी ना बजाए, प्रेशर के साथ बजाए, धीरे से स्विम के साथ।
और एक तरीका है उंगलियों को ज़्यादा फैलाए मत, इस तरीके से नहीं। अब मैंने बता दिया स्विम के साथ, तो आपने इतना स्विम ला दिया कि वो तबले से बाहर छूट रहा है। इतना स्विम नहीं होना चाहिए कि आप बिल्कुल एकदम tabla घेर के पूरा एकदम लपेट के बजा रहे हैं उसको, आराम से। ये कोशिश कीजिए कि ये जो मैदान है इसी के बीच बीच में आप अपना काम निपटा लें इस तरीके से, है ना। लेकिन स्विम होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो तबले के साथ आपको जुड़ के बजाना है, फील करके बजाना है, समझ के बजाना है, स्विम के साथ बजाना है, प्रेशर के साथ बजाना है, बोलों की निकासी कैसे करें, वो सब कुछ समझना है। अगर मैं अभी बोलों की निकासी के बारे में बताना शुरू करूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, उसके लिए मैं अलग video आपको बना दूंगा। लेकिन अभी फ़िलहाल ये समझना ज़रूरी है कि तबले के ऊपर, तबले के साथ तबले को कैसे लेकर चले, तबले को अपना अंग कैसे माने। तो ये आज का video था दोस्तों, आज का video यही तक। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब तो और ज़रूर करें, क्योंकि मैं बहुत ही कोशिश करता हूँ कि यूनिक यूनिक चीज़ें आपके सामने लाने की कोशिश करूँ और लाता भी हूँ और आप लोगों को अच्छा भी लगता है। अभी तक आपने इतना सपोर्ट किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.